Welcome to Book Hive Educators. आज हम लोग RANKING से रिलेटेड एक कंसेप्ट को पढ़ेंगे, RANKING. देखिए RANKING में कुछ क्वेश्चंस ऐसे आते हैं, RANKING ARRANGEMENT जिसे हम लोग बोलते हैं क्रम व्यवस्था भी, ठीक है। RANKING से संबंधित कुछ क्वेश्चंस देखते हैं आज। चलिए जरा इसे देखिएगा कैसे काम करना है। तो RANKING के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए ना कुछ बेसिक फार्मूला है, उस फार्मूले को ध्यान रखना है आपको, ठीक है। पहला तो टोटल निकालने का। टोटल निकालने का बड़ा सरल फार्मूला है। जब भी आपको कुल संख्या किसी रो को निकालना है तो आप क्या करेंगे, इन दोनों किसी एक व्यक्ति के दोनों छोर की पोजीशन निकालेंगे और उसको आपस में जोड़ लेंगे और उसमें से एक कम कर लेना, आपको टोटल मिल जाएगा। तो किसी एक व्यक्ति के दोनों छोर, किसी एक व्यक्ति के दोनों छोर की पोजीशन को जोड़िए, एक कम कीजिए, टोटल आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो टोटल निकालने का फॉर्मूला हुआ। अब एक फॉर्मूला होता है मूवमेंट का, कि रो में हम मूव, मूव कैसे करते हैं। तो अगर हमें कोई पोजीशन लेफ्ट हैंड से मिल जाए, बाएँ छोर से एक स्थान मिल गया, और पोजीशन अगर लेफ्ट हैंड से मिल जाए जिसके जाना हो राइट साइड, तो लेफ्ट हैंड की किसी भी पोजीशन के जब राइट साइड जाएँगे तो हम क्या करेंगे, इन दोनों पोजीशंस को आपस में ऐड करेंगे। ऐड करते ही हमें नई पोजीशन मिल जाती है लेफ्ट हैंड से। तो बाएँ छोर के किसी स्थान से दाईं ओर जाएँ तो जोड़ लें, जोड़ते ही हमें न्यू पोजीशन मिल जाएगी लेफ्ट से। इसी तरह अगर बाएँ छोर से एक स्थान की जानकारी दे दी जाए जिसके बाईं ओर जाना पड़े तो आप माइनस यानी घटा देंगे, घटाते ही आपको न्यू पोजीशन मिल जाएगी लेफ्ट से, ठीक है। इसी प्रकार ये दो फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। राइट हैंड से लेफ्ट जाएँ तो प्लस कर लेंगे, आपको नई पोजीशन राइट हैंड की मिल जाएगी। और अगर एक पोजीशन राइट हैंड से मिले जिसके राइट जाना हो तो माइनस। देखो इसको, इस फॉर्मूला को याद करने का बड़ा सिंपल सा तरीका, लेफ्ट लेफ्ट दिखा तो माइनस, यानी जानकारी जिस छोर से है उस ओर ही जाना पड़े तो घटा लेंगे। राइट राइट देखिए माइनस, यानी सेम को क्या करें माइनस, और ऑपोजिट उल्टा जाने पर प्लस। तो छोर के विपरीत जाना है, छोर से दूर जाना है तो जोड़ेंगे, छोर के करीब आना है तो घटाएँगे, ठीक है। अब देखो इस पर क्या क्वेश्चन मिल सकता है, क्वेश्चन मैं लिख रहा हूं, देखिएगा। In a row Rahul is twenty sixth from the left and Mohan is third to the right of Rahul and sixteenth from the right. तो देखो काम कितना आसान है, हमें निकालना है मान लीजिए how many persons are there in the room. मान लो ये प्रश्न मिल गया, how many persons are there in the room, यानी हमें टोटल नंबर निकालना है। देखो हमें पता है कि अगर हमें टोटल चाहिए तो टोटल का फॉर्मूला क्या है कि एक व्यक्ति के दोनों छोर की पोजीशन निकाल लो, दोनों को जोड़ लें, एक घटा लें, टोटल आ जाएगा। चलिए जरा देखते हैं इसे। राहुल की पोजीशन हमें बताई गई है लेफ्ट से, तो ये रहा राहुल, और राहुल की पोजीशन हमें लेफ्ट से बताई गई है कितनी, 26 है। अब देखो मोहन के बारे में क्या बताया जा रहा है, Mohan is third right of Rahul, यानी राहुल के किस साइड जाना होगा, राइट साइड जाने पर मोहन मिलेगा। कितने राइट जाना है, 3 राइट जाना है, तो राहुल की सीट से 3 राइट जाने पर मोहन मिल जाएगा। अब देखो राहुल की सीट की पोजीशन लेफ्ट हैंड से मिली और जाना है इसके राइट, राइट की ओर, मोहन तक जाने के लिए किधर जाना होगा, राइट जाना होगा, यानी लेफ्ट हैंड से राइट जाना। तो बेटा लेफ्ट हैंड से जब राइट जाते हैं तो दोनों पोजीशन को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो इन दोनों पोजीशन को ऐड करते ही जैसे ही राहुल की सीट में 3 ऐड कर लिया, अब ये जो पोजीशन निकल कर आई ये मोहन की पोजीशन आ गई, और मोहन की पोजीशन कौन सी छोर की मिल गई हमें, लेफ्ट की। तो अब ये जो पोजीशन आ गई 3 ऐड करते ही, ये मोहन के लेफ्ट की पोजीशन है। अब बेटा मोहन के राइट की पोजीशन तो प्रश्न में ही दिया गया, देखो सिक्सटीन्थ फ्रॉम द राइट, तो मोहन के बारे में बता दिया गया मोहन की पोजीशन राइट से 16वीं है। अब देखो मोहन के लेफ्ट की पोजीशन और मोहन के राइट की पोजीशन दोनों को क्या कर लें, जोड़ लें, minus one, left hand plus right hand minus one. देखो left hand plus right hand minus one, हमें मिल जाएगा टोटल। 26 में 3 जोड़ा 29, 29 और 16 45, 45 से 1 कम कर लिया तो हमारा आंसर आ गया 44। तो देखो बस इतना सा काम करना आपने और आपका आंसर आपके पास होगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं जरा सेकंड टाइप की ओर।
अब देखिए जरा, एक क्वेश्चन ऐसा आता है जहां दो व्यक्ति आपस में अपनी सीट बदल लेते हैं और उसके बाद हमें टोटल निकालना होता है, वो कैसे करेंगे तो वो देखिएगा जरा। In a row Ravi is 18th from the left and Mohan is 23rd from the right. When they both interchange their seats, then Ravi becomes 26th from the left. Question आपसे पूछा गया how many persons are there in the row. देखिए ये जो प्रश्न है ये आपके हर तरह के examination में पूछा जाता है इस टाइप का क्वेश्चन, चाहे वो SSC का examination ले ले, CGL ले ले, CHSL ले ले, या रेलवे के examination ले ले, एनटीपीसी ले ले, या जो भी स्टेट लेवल examination होता है जैसे यूपी पुलिस, राजस्थान पुलिस, पटवारी या हरियाणा पुलिस, तो आपको इस तरह के प्रश्न अक्सर उस examination में दिख जाते हैं। ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है RANKING से जुड़ा, ठीक है। तो अब देखिए इस पर काम कैसे करना है, कैसे सॉल्व करना है। तो देखो सिंपल सा काम, देखो हमें रवि की पोजीशन दी गई 18वीं, कहां से, लेफ्ट से, तो ये हमें नोट कर लेना है। नोट कैसे करते हैं, नोट करने का बस तरीके को समझना, ठीक है। देखो यहां हमें दो तरह की जानकारी मिल रही है, एक है इनकी सीट बदलने के पहले की और दूसरी है इनके सीट बदलने के बाद की। सीट बदलने के पहले और सीट बदलने के बाद, तो हम इसे ऐसे कह सकते हैं, एक है सीट बदलने से पहले यानी बिफोर इंटरचेंजिंग सीट्स, और दूसरा है सीट बदलने के बाद की यानी आफ्टर इंटरचेंजिंग सीट्स, ठीक है। तो सीट बदलने के पहले क्या-क्या जानकारी मिली, तो सीट बदलने के पहले बताया गया रवि है लेफ्ट से 18वां, रवि की पोजीशन लेफ्ट से दे दी गई 18वीं और मोहन की पोजीशन राइट से दे दी गई 23वीं। ये दोनों जानकारियां जो दी गई वो इनके सीट बदलने के पहले की है। ठीक है, अब देखो बताया गया इन्होंने आपस में अपनी सीट क्या की, बदल ली। और सीट बदलने के बाद किसकी पोजीशन बताई गई, रवि की। सीट बदलने के बाद रवि की पोजीशन बताई गई कि सीट बदलने के बाद रवि 26 हो गया लेफ्ट से। तो सीट बदलने के बाद रवि की जानकारी मिली, तो रवि के सीट बदलने के बाद की पोजीशन दे दी गई 26 है, कहां से जी, लेफ्ट से। ठीक है, इतनी जानकारियां हमें दे दी गई। अब देखो इतनी जानकारियों के आधार पर आपसे पूछा जा रहा है कि यहां टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स कितने होंगे। ठीक है, तो कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, तो बहुत सिंपल सा तरीका आपको बता रहा हूं। क्या करते हैं, यहां टोटल निकालना है तो किसी एक व्यक्ति के सीट बदलने के बाद की पोजीशन और दूसरे की सीट बदलने के पहले की पोजीशन, एक के सीट बदलने के बाद दूसरे की सीट बदलने के पहले की, दोनों को जोड़कर एक घटा दीजिए, टोटल आ जाएगा। तो किसी एक की सीट बदलने के बाद और दूसरे की सीट बदलने के पहले वाली पोजीशन, जैसे हमें सीट बदलने के बाद किसकी पोजीशन मिली है, रवि की। या देखो ऐसा होता है ना, बेसिकली हम लोग क्या बोलते हैं, क्योंकि ये सीट बदलने के पहले की पोजीशन है, इसे हम लोग कहते हैं ओल्ड पोजीशन, ओल्ड पुरानी पोजीशन जो थी इनकी, और जो सीट बदलने के बाद है उसे हम लोग कहते हैं नई पोजीशन। तो जो सीट बदलने के पहले की पोजीशन है वो पुरानी है और जो सीट बदलने के बाद की है वो नई है। तो आप फॉर्मूला ऐसे समझ सकते हैं कि एक व्यक्ति की नई पोजीशन और दूसरे व्यक्ति की पुरानी पोजीशन, दोनों को जोड़कर एक कम कर लो, टोटल मिल जाएगा। ठीक है, तो एक के सीट बदलने के पहले और दूसरे की सीट बदलने के बाद की, मतलब एक न्यू और दूसरी ओल्ड। तो जैसे न्यू हमें दिया गया रवि का और ओल्ड ले लेंगे मोहन का, एक का न्यू ले लिया तो दूसरे का ओल्ड ले लो। तो 26 और यहां मोहन की ओल्ड पोजीशन 23, दोनों को जोड़िए, एक कम कर लीजिए, 26 और 23 49, एक कम कर लीजिए 48, यानी आपके प्रश्न का उत्तर आ गया कि इस रो में टोटल कितने हैं, 48 है जी। टोटल कितने हैं, 48 हैं। ठीक है, तो देखिए एक क्वेश्चन तो आपके पेपर में ये पूछा जाता है ठीक है, टोटल कैसे निकालेंगे। अब देखो इसी जानकारी पर आपको एक और प्रश्न मिलता है कभी-कभी, ठीक है, और वो आपसे पूछ लिया जाता है कि मोहन की नई पोजीशन क्या होगी। यानी उस क्वेश्चन को अगर मैं यहां लिख दूं तो एक तो ये क्वेश्चन आता है 48, मेरे ख्याल से ये समझ में आ गया होगा क्या किया। एक व्यक्ति की नई पोजीशन, दूसरे की पुरानी पोजीशन, दोनों को जोड़िए, एक कम कीजिए, टोटल नंबर आ जाएगा। दूसरा क्वेश्चन ये हो सकता है, what is Mohan's position after interchanging the seats, after interchanging the seats, यानी सीट बदलने के बाद मोहन का नया स्थान क्या होगा, सीट बदलने के बाद मोहन का नया स्थान क्या होगा। तो देखो ध्यान रखना मेरी बात का, तो जानकारी हमें यही मिलेगी, प्रश्न बस बदल गया। अब प्रश्न पूछा जा रहा है कि मोहन का नया स्थान क्या होगा, ये हमें निकालना है। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हम देखते हैं हमें रवि के पुराने और नया दोनों जानकारी मिली गई है ना। रवि की ओल्ड पोजीशन भी मिल गई है और न्यू पोजीशन भी मिल गई है। ध्यान से सुनना मेरी बात को, रवि की ओल्ड भी हमें गिवन है, न्यू भी हमें गिवन है। तो हम क्या करते हैं, रवि की ओल्ड और न्यू के बीच का फर्क कितने का है वो देख लो। रवि के ओल्ड और न्यू का फर्क कितने का है वो देख लिया जाए। तो रवि की ओल्ड थी 18 और न्यू है 26। ओल्ड थी 18 और न्यू है 26, यानी 18 को 26 बना रहे हैं। तो जब हम 18 को 26 बना रहे हैं यानी इसमें कितना जोड़ रहे हैं, 8 जोड़ रहे हैं। 18 को 26 बनाने के लिए कितना जोड़ रहे हैं, 8 जोड़ रहे हैं। 18 प्लस 8 होते हैं 26। तो यहां भी उतना ही जोड़ लें जितना फर्क यहां पड़ रहा है, जोड़ रहे हैं या घटा रहे हैं। पुराने से नए आने के लिए यहां जितना जोड़ा या घटाया जा रहा है आप सेम वैल्यू यहां भी जोड़ लो, और अगर यहां घटाया जा रहा होता तो यहां भी उतना ही घटा लेते हैं। तो पुराने से नए पर आने में जितना डिफरेंस आ रहा है उतना ही डिफरेंस आप यहां भी बना लें, यानी आप 23 में 8 जोड़ लें, 23 प्लस 8 31, ये आंसर आपका आ गया मोहन की नई पोजीशन क्या होगी राइट से, तो 31वां होगा राइट से। ठीक है, तो जितना रवि के ओल्ड से न्यू का फर्क आ रहा है उतना ही मोहन के ओल्ड से न्यू का फर्क निकाल लेंगे। ठीक, चलिए। अच्छा, कभी-कभी एक क्वेश्चन ऐसा आता है जहां आपको टोटल नंबर दे दिया जाता है और आपको निकालना होता है दो व्यक्तियों की पोजीशन देने के बाद कि दोनों के बीच कितने व्यक्ति आएंगे। चलिए जरा इस तरह के प्रश्न पर आते हैं और देखते हैं इसे कैसे हल करेंगे।
देखिए अगर क्वेश्चन मिल गया in a row of hundred persons, in a row of hundred persons Vikas is thirty sixth from the left and Mohan is 29th from the right. Question ये पूछा गया how many persons are there between the two. Again ये भी एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है आपके examination में पूछा जाने वाला, ये भी आपको हर प्रकार के examination में दिख जाता है, ठीक है। ये ज़्यादातर आपको नजर आएगा SSC के examination में, है ना। देखिए ज़रा इसका उत्तर कैसे निकाला जाए। तो देखो हमें टोटल नंबर पता है जी, टोटल बता दिया गया है, रो में टोटल कितने हैं hundred, in a row of hundred persons, यानी रो की कुल संख्या है सौ। अब देखो दो व्यक्तियों का स्थान बताया गया, विकास का, विकास का बताया गया क्या छत्तीसवां है, कहाँ से, लेफ्ट से, तो विकास की पोजीशन लेफ्ट से है छत्तीस, मोहन की पोजीशन राइट से बताई गई उनतीस, मोहन की पोजीशन राइट से बताई गई उनतीस। अब ध्यान रखिएगा हमें निकालना है दोनों के बीच कितने हैं। तो देखो इससे निकालने के लिए ध्यान रखना, अगर हमें दोनों व्यक्तियों के अलग-अलग छोर की जानकारी मिली है, दोनों व्यक्तियों के अलग-अलग छोर की जानकारी अगर मिली हो तो आप इन दोनों को आपस में जोड़ लें, इन दोनों को आपस में जोड़ लें। तो इनको जोड़ते हैं ज़रा, तो छत्तीस और उनतीस कितने हो जाएंगे, तो नौ और छः पंद्रह, तीन और तीन छः, पैंसठ, ठीक है। तो इन दोनों को जोड़ लिया, जोड़ने पर ये हो गए पैंसठ। अब देखो इसे टोटल से ज़रा देखो मिलाकर, टोटल से कंपेयर करो, टोटल से तुलना करो और देखो कि ये वैल्यू टोटल से बड़ी है या छोटी है।
यदि ये वैल्यू जो जोड़कर आया है वो संख्या अगर कुल संख्या से कम हो यानी छोटी हो, जैसे अभी नजर आ रहा है ना कुल 100 है और ये 65 है, यानी ये जो संख्या आई ये कुल संख्या से छोटी है, तो आपको करना कुछ नहीं, इस संख्या को टोटल से घटा लें, जो बचा यही आपका आंसर होगा। यानी आप कह सकते हैं कि टोटल 100 से कुल कितने थे, ये दोनों को जोड़कर 65 आए थे, तो कुल 100 थे, दोनों को जोड़ने पर 65 आया, तो 100 में से 65 को घटा दिया, घटाने पर बचा 35, यानी अब आप कह सकते हैं कि विकास और मोहन के बीच कुल 35 व्यक्ति हैं। विकास और मोहन के बीच कुल कितने हैं? 35 व्यक्ति हैं। तो आपको इस बात का बस यहां ध्यान रखना है, क्या दोनों यदि अलग-अलग छोर की जानकारी मिलेगी तो आप इन दोनों पोजीशन को आपस में जोड़ लें, जोड़कर इसे टोटल से तुलना करें। अगर ये टोटल से छोटी है संख्या तो आप 100 में से इस संख्या को घटा लें, जो बचा यानी 100 में से घटाने के बाद जो बचा वो आपका प्रश्न का उत्तर होगा। यानी आप कह सकते हैं कि इन दोनों के बीच कुल 35 व्यक्ति। ठीक है, चलिए जरा देखते हैं आगे। अब एक प्रश्न आपके दिमाग में ये चल रहा होगा कि अगर जोड़ने पर कुल संख्या से ज्यादा हो जाए तो, है ना, तो एक प्रश्न वो भी लिख लेते हैं। देखो, in a row of 100 persons Rahul is 74th from the left and Amit is 57th from the right. Question वही है, how many persons are there between the two, इन दोनों के बीच कुल कितने व्यक्ति होंगे। तो इस बार की कहानी देखो, कुल संख्या अभी भी कितनी है, 100 है। अब देखो राहुल की पोजीशन हमें मिली, राहुल की पोजीशन बताई गई 74 है लेफ्ट से, और ठीक है। अमित की पोजीशन बताई गई 57 है राइट से।
ठीक है, आप क्या करें, चूंकि दोनों अलग-अलग छोर की पोजीशन है ना, तो जब भी अलग-अलग छोर की पोजीशन मिले इन दोनों को ऐड कर लें। ऐड कीजिए तो सात और चार ग्यारह और सात और छः तेरह, जोड़ने पर ये आ गया एक सौ इकतीस। कितना आ गया? एक सौ इकतीस। अब इस संख्या को जरा टोटल से कंपेयर कीजिए तो इस बार ये संख्या टोटल से ज्यादा है, टोटल से बड़ी है। पिछले में पैंसठ आया था, टोटल से छोटी थी, इस बार ये संख्या टोटल से बड़ी है। तो यदि इन दोनों को जोड़ने पर जो संख्या बनी वो टोटल से बड़ी हो जाए तो उस केस में क्या करोगे, इस संख्या में से टोटल को कम करके दो और कम कर लेना। तो यदि दोनों को जोड़ने के बाद जो संख्या बने, यदि ये टोटल से बड़ी संख्या हो तो अब आप टोटल को इससे घटाएंगे। और ध्यान रखिएगा जब भी टोटल को माइनस किया जाएगा इसके साथ दो और माइनस किया जाएगा, टोटल के साथ साथ दो और कम कर लेना। तो 131 में से 100 गए, 31 बचे, 31 में से दो बचे, दो गए तो बचे कितने, 29। तो आपका यहां उत्तर जो आएगा वो आ जाएगा 29। तो 131 में से 100 गए 31, 31 में से दो और कम कर लो 29, तो हमारा उत्तर आ जाएगा 29। तो ये ध्यान रखिएगा, जब भी इनका योग टोटल से ज्यादा हो तो दो और घटाना है, दो और कम करना है। ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं। एक प्रश्न आपके दिमाग में अब ये भी चल रहा होगा, तो सर आपने ये बताया कि ये दोनों पोजीशन अलग-अलग एंड से होंगे तभी जुड़ेंगे। अगर ये दोनों अलग-अलग एंड से ना होकर सेम ही एंड से होते तो दोनों पोजीशन अलग-अलग छोर की बजाय एक ही छोर से होता तब क्या करते? तो चलो वो भी एक क्वेश्चन देख लेते हैं, है ना। तो पोजीशन अलग-अलग छोर की बजाय अगर एक ही छोर से मिल जाती, जैसे यहां मैंने राइट लिखा है ना, बस केवल एक छोटा सा चेंज कर दे रहा हूं, यहां भी अगर लेफ्ट होता तब क्या करते? यही तो क्वेश्चन है ना। चलो देखो तो जरा अब क्या करते हैं। तो भैया अब हमें मिल गया टोटल 100, क्वेश्चन वही है। राहुल की पोजीशन 74 है लेफ्ट से जी, ये रहा राहुल, राहुल की पोजीशन 74 है लेफ्ट से, और अमित की पोजीशन संतावन है, लेकिन इस बारी कहां से है, लेफ्ट से है। संतावन कहां से है, लेफ्ट से है। और अब अगर हमें निकालना है दोनों के बीच कितने होंगे, तो ध्यान रखना, इस बारी जो पोजीशन मिली है दोनों की वो एक ही छोर से मिली है। पिछले दो क्वेश्चन में हमने देखा कि अलग-अलग छोर से मिल रही थी, लेकिन इस केस में हमने देखा दोनों पोजीशन सेम एंड है, यानी एक ही छोर से दी जा रही है। तो अगर दोनों पोजीशन आपको एक ही एंड से मिल रही है तो इस केस में क्या किया जाएगा? तो भैया सिंपल सा काम करेंगे इस केस में कि जब एक, एक ही छोर से दोनों पोजीशन मिल जाए तो वैसे केस में क्या करोगे, इन दोनों को आपस में घटा लेना, इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेना, ठीक है, और डिफरेंस निकालने के साथ साथ एक और कम कर देना। क्या कर देना, एक और कम। तो दोनों का डिफरेंस निकालने के साथ साथ एक और कम कर लेना। तो चौहत्तर में से संतावन को घटा लें तो सत्रह बचेंगे, है ना, और सत्रह में से एक कम कर लिया यानी हमारा उत्तर आ जाएगा सोलह। कितना आ जाएगा, सोलह, ठीक है। तो दोनों का डिफरेंस और इसके साथ क्या करना होगा, एक कम। तो ये ध्यान रखना है आपको कि जब पोजीशंस दी जा रही दोनों व्यक्तियों की, वो अगर अलग-अलग एंड से दी जा रही है तो जुड़ते हैं, और अगर सेम एंड से दी जाए तो माइनस करना है, और अगर सेम एंड से है तो माइनस करने के साथ साथ एक और माइनस कर लेना है। तो बड़ी वाली संख्या में से छोटी वाली संख्या को घटाकर एक और कम कर लेना। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन जो है वो आपके डायरेक्शन सॉरी RANKING के टॉपिक से अक्सर पूछे जाते हैं। तो ये कुछ कॉमन क्वेश्चंस थे, फ्रीक्वेंट क्वेश्चंस थे जो आपके हर तरह के एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। I hope so आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे कि इस पर काम कैसे करना है। बस कैलकुलेशंस करना है, रो बनाने की कोई ज़रूरत नहीं होती, हम उसको बनाकर टाइम वेस्ट अपना नहीं करेंगे। बस ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। यानी बिना रो बनाए हम अपने क्वेश्चंस का आंसर कर सकते हैं। तो I hope so हमारे वीडियोस आपको पसंद आ रहे होंगे। अगर हमारे वीडियोस आपको पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। और इसके साथ साथ सब्सक्रिप्शन बटन के बगल में एक बेल आइकन होगा, उसे ज़रूर प्रेस कर दें, सो that कि जो भी लेटेस्ट अपलोड वीडियो हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आपको कोई असुविधा ना हो। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। हमारे चैनल से जुड़े रहिए ताकि आपको इस तरह के कुछ क्वेश्चंस और देखने को मिल जाए। Thank, thank you.